आप सभी का ramo with toppers शो में हार्दिक स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मेरे साथ हैं Shivani Malviya, जिनकी SSC CGL 2018 में ऑल इंडिया रैंक 171 है और इन्हें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी विदेश मंत्रालय में असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट मिली है, जो लाखों SSC CGL एस्पिरेंट के लिए टॉप ड्रीम पोस्ट है। तो चलिए Shivani से मिलते हैं और इनकी पूरी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी और प्रिपरेशन जर्नी को जानने की कोशिश करते हैं। Shivani, आपका बहुत बहुत स्वागत है और साथ ही साथ इतनी अच्छी रैंक लाने के लिए बहुत बहुत बधाई।
Thank you, thank you very much sir.
Shivani, पहला सवाल ये है कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में जरूर बताइए।
Sir मैं एमपी में इटारसी एक टाउन है, वहाँ से बिलोंग करती हूँ and we lived in ordnance factory since my father worked there.
Okay, so, uh, Shivani, आपकी जो एजुकेशन है वो वहीं से हुई है सारी टिल ट्वेल्थ और graduation?
Yes sir, till twelfth मैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ही केंद्रीय विद्यालय नंबर वन था, वहाँ से मेरी स्कूलिंग हुई है एंड आफ्टर दैट मैं इंदौर गई थी मेरी ग्रेजुएशन के लिए। I did BSc computer science.
अच्छा, वहाँ बीएससी, बीएससी आपकी कब पूरी हुई?
2016।
2016 में पूरी हुई। ओके, और SSC CGL जो 2018 का एग्जाम था, ये आपका कौन सा अटेम्प्ट था?
हाँ जी। Sir this was my third attempt.
तीसरा अटेम्प्ट था। पहले दोनों अटेम्प्ट में आपका क्या रिजल्ट रहा SSC में?
हाँ जी। 16 में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक आई वेंट, बट मेरिट में 2.5 मार्क्स से मैंने लैक किया and in 2017 I got CBDT TA post और मैं अभी करंटली दिल्ली में पोस्टेड हूँ इन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट।
अच्छा, तो अभी आप, अ, टैक्स असिस्टेंट के पद पर दिल्ली में हैं और फिर आपने 18 रैंक इंप्रूव करने के लिए दिया और आपने MEA ऑप्ट किया।
हाँ जी।
तो आप जब, अ, टैक्स असिस्टेंट के पद पे काम कर रही हैं, अ, तो आपको ये नहीं लगा कि आपको आईटीआई ऑप्ट करना चाहिए था?
Yes sir.
उसी डिपार्टमेंट में आप काम भी कर रहे हो।
Sir, yes sir, ITI was also good, but Delhi में पोस्ट बहुत ही कम थे आईटीआई की एंड आई थॉट MEA में मेरा इंक्लिनेशन ज्यादा हो गया विद टाइम। मैंने पहले नहीं सोचा था कि MEA में जाने का ऐसा मौका रहेगा, but yes seeing the rank और सब कुछ फिर कैलकुलेट करने के बाद, एक्सपोजर्स देखने के बाद और नेशनल के साथ एक इंटरनेशनल एक्सपोजर रहेगा हम लोगों को, इन सब चीजों ने मुझे MEA की तरफ फैसिनेट कर दिया।
तो क्या MEA ऑप्ट करने के पहले आप कभी गए थे नॉर्थ ब्लॉक उधर देखने की MEA का किस तरह का बिल्डिंग है, वो क्या उसका भी इम्पैक्ट था कुछ?
Yes sir. Yes sir. Yes sir, I can say थोड़ा सा तो रहता है, लाइक हाँ।
Very good. तो Shivani, अ, सबसे पहले मैं आपके मार्क्स के बारे में जानना चाहूंगा कि जो SSC CGL 2018 है, इसमें आपके मार्क्स टियर 1, Tier 2, Tier 3 में सब्जेक्ट वाइज अगर आपको ध्यान हो, अ, तो उसके बारे में थोड़ा विस्तार में बताएं, रॉ मार्क्स और नॉर्मलाइज मार्क्स, तो इससे, अ, जितने भी एस्पिरेंट हैं उनको एक बेहतर आइडिया लगेगा।
Okay sir. In 2018 my marks in tier 1 was 196.21 और uh, मेरा जो शिफ्ट था वो टेंथ ऑफ जून को था and in tier 2 it was on thirteenth of September. मेरे Maths में रॉ मार्क्स थे one seven one sixty three and in English 176.5 और जो Normalised स्कोर था वो 177 एंड 191। जो मेरा Tier 1 प्लस Tier 2 का टोटल था 564 था and my final marks is 626।
Okay, right. So, uh, Shivani, अब मैं थोड़ा सा आपकी तैयारी के बारे में जानना चाहूंगा। तो जब आपने प्रिपरेशन स्टार्ट करी, आपने cgl 2016 का अटेम्प्ट लिया था, तो किस समय आपने ये सोचा कि आपको SSC cgl की तैयारी करनी है, कोई और चीज क्यों नहीं?
ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर तक आई वाज क्लियर कि मुझे SSC की तैयारी करना है। In first 2 years I went through syllabus different exams के, जिसमें मैंने बैंकिंग, रेलवे, स्टेट पीसीएस सभी को कंसिडर किया था। बट फाइनल ईयर आते तक आई वाज इंक्लाइंड फॉर SSC, जिसका मेजर रीजन मेरा Maths में इंटरेस्ट था एंड ऑल्सो English. और सिलेबस को कंपेयर करने के बाद फिर फाइनल ईयर में I took classes for maths and English separately and I attempted 2016.
hmm.
And after graduation, I joined a full-fledged course for SSC, जिसमें GS, Reasoning सभी कुछ included था। और ग्रेजुएशन के बाद I got a lapse of 2 months, जिसमें मैंने prepare किया 16 के लिए and then I went for it.
हम्म, हम्म। सो, uh, इसके बाद जब दो, 2016 वाला आपने अटेम्प्ट दिया और आपका फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आया, सो आपको क्या कमियां लगी उस साल अपनी तैयारी में कि मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि लिस्ट से बाहर होना वो भी 2.5 मार्क्स है, ये बहुत ही डिस्करेजिंग होता है कि बिल्कुल ऑलमोस्ट थे वहां तक।
Yes, sir.
तो क्या आपको अपनी तैयारी में कमियां नजर आई? क्योंकि बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट होते हैं जिनका एक बार सिलेक्शन नहीं होता है, तो आप उनके लिए एक बहुत ही राइट टॉपर हो कि उनको आप गाइड कर सकते हो कि कैसी एनालिसिस करी आपने कि कहाँ कमी है मेरी तैयारी में।
So जितना हमें टाइम मिला था, जो इन द प्रीवियस डेज जब हम प्रिपेयर करते हैं तो जो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस रहती है और जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहता है, स्पीड एनालिसिस रहता है, बहुत सारी चीजें हमें माइंड में रखनी पड़ती है प्रिपरेशन फेज में। आई थॉट मेरी वोकेबलरी उतनी स्ट्रांग नहीं थी, मैंने उतना कंप्रहेंशन पे ध्यान नहीं दिया था। जो प्रिपरेशन थी वो सुपरफिशियल थी। I went through the syllabus, I did everything जो सिलेबस में था, बट जो परफेक्शन होता है that is like a different thing totally. Cloze test में जो कमांड होती है, ये सारी चीजें प्रैक्टिस से आती हैं। 16 में मैंने फ्रेजल वर्ब्स ज्यादा नहीं किए थे। वोकेबलरी में जो 17 और 18 में कलेक्शन था, दैट वाज लाइक 16 वाला collection was nothing in front of that. So all these things and majorly, uh, maths में बेसिक क्वेश्चंस एंड जो जो ट्रेंड में क्वेश्चंस रहता है वो तो हो जाते थे, बट जो बहुत टिपिकल क्वेश्चंस होते हैं like out of the way जो आ जाते हैं एग्जाम में, उस लेवल की तैयारी नहीं थी क्योंकि उतना टाइम भी नहीं था।
मतलब, अ, 16 की तैयारी को अगर आप, मैं कहूँ आपसे कि आउट ऑफ 10 कितना रेट करोगे?
Seven, six, rather six, six और seven, या।
7, 6, 7, okay, okay. सो जब आप 16 का अटेम्प्ट के बाद आप 17 की तैयारी आपने करना शुरू किया, तो मेजर चेंजेस आप क्या लाए अपनी तैयारी में? मतलब क्या लर्निंग जो आपने ली कि हाँ मेरी तैयारी बहुत साउंड नहीं है, तो क्या चेंजेस आप लेकर आए अपनी तैयारी में और आपका मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या था? जैसे 16 के लिए आपने बोला कि आपने क्लासेस ली थी इंदौर में, अ, 17 में भी क्या कोई क्लासेस आपने ज्वाइन करी या फिर कैसे तैयारी करी आपने उस पीरियड?
I did not join classes for 17 and the major focus, my focus shifted to GS क्योंकि 16 में मुझे समझ आ गया था कि प्री में स्कोर ज्यादा होना बहुत जरूरी है और वो जीएस के बिना नहीं हो सकता है। तो I focused more on GS and majorly current affairs. जो 16 में मैं मॉक टेस्ट लगाती थी उसके एनालिसिस जो मैं करती थी उससे ज्यादा एनालाइज करना मैंने 17 में स्टार्ट किया। I gave more time to it. जो वर्ड्स मुझे नहीं बनते थे I started noting them out and vocabulary, GS, current affairs, maths में typical questions, lot of formulae and everything जो मैं बहुत ही सिस्टमैटिक वे में कर सकती थी मैंने 17 में स्टार्ट किया and I started attempting more mock test.
ज्यादा मॉक टेस्ट पे आपने फोकस किया, ठीक है। और 17 में, अ, Shivani जो Maths का पेपर था मेंस में थोड़ा, अ, लोगों को काफी परेशान किया, तो क्या वो पेपर देने के बाद आपको फिर से एक डिस्करेजमेंट हुआ?
Tough था। Yes sir.
क्या आपकी तैयारी अच्छी थी उस साल और आप अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाए, या फिर, अ, कहीं ना कहीं आपको लगा कि आपकी तैयारी उतनी बेहतर नहीं थी? क्या, क्या कारण था कि आपको 17 में एक अच्छी रैंक नहीं मिल पाई?
सो मुझे डिस्करेज्ड फील हुआ था, like when I was leaving the centre I was sad and I knew कि इससे बेटर आई कुड परफॉर्म। और जो हम पहले प्रैक्टिस मॉक टेस्ट लगा के जाते थे एग्जाम में, उसमें आई स्कोर्ड 180 प्लस, 190 प्लस जो सैम्पल टेस्ट रहते थे, और यहाँ मुझे पता था कि मेरा स्कोर क्या रहने वाला है। It was not like what I expected from myself, so I was discouraged, but बाद में पता चला कि एग्जाम भी टफ था। सो या उसके बाद फिर मुझे लगा कि नहीं, और इम्प्रूवमेंट की बहुत जरूरत है अभी।
हम्म, सो जब आप 17 से 18 मूव करके आए तो आपने तैयारी में इस साल क्या वो चेंज किया कि आपकी रैंक, अ, इतनी अच्छी इस बार आई है, वो थोड़ा सा उसके बारे में जरूर बताएँ। क्या मेजर चेंज जो है आपकी तैयारी में आपने किए?
So major changes were books जो मैंने 16-17 में काफी सारी करी हुई थी, बाय दिस टाइम मैं उन सारी बुक्स को 10-15 टाइम्स कर चुकी थी। सो द ऑल द ट्रिक्स जो उसमें मेजरली हमें पता होना चाहिए, like how, how we use ratio and how do we use proportions and fractions, किसी भी क्वेश्चन को और शॉर्टली आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, ये सारी चीजें अब मुझे पता चल चुकी थी। In 2017 when we had time, mains के पास जो हम, हमें काफी सारा टाइम गैप मिल गया था। During that time I started to do things orally, oral calculations पर मेरा फोकस शिफ्ट हुआ।
That thing helped me a lot in 2018. And while, while taking mock test, I tried to reduce my time in easy questions. जो easy questions हम सोचते हैं कि एक मिनट में हो सकता है, मैं उस, उसके बाद मुझे, मैंने प्लान किया कि वो क्वेश्चंस 20 टू 25 सेकेंड्स में अगर मैं कर लूँ तो जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है उसके लिए मेरे पास ज्यादा टाइम बचेगा। तो जो डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है कई बार उसमें 4 टू 5 मिनट्स भी लग जाता है in a single question. So I started doing easier questions in a faster speed and it gave me a lot of time for the difficult questions, जिससे स्कोर, स्कोर हमारा इम्प्रूव होता है।
राइट, राइट। अ, Shivani, एक, एक चीज मुझे और अभी यहाँ जाननी है, जो सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजीज हैं उस पर फोकस करते हैं कि आपका जो 2018 का अटेम्प्ट है उसमें आपने इंडिविजुअल सब्जेक्ट को किस तरीके से तैयार किया है। सो, uh, मैं ये पूछूँगा आपसे कि 2018 की जब आपने तैयारी स्टार्ट करी है ना, 17 का प्रोसेस बहुत लंबा रहा, कोर्ट केसेस ये वो, अ, क्लियर नहीं था कि क्या होगा, तो क्या पैरेलली आप 18 की तैयारी कर रहे थे या फिर आप, अ, वि-, आपने 17 का रिजल्ट देखने के बाद ही डिसाइड किया कि मुझे 18 की तैयारी करनी है?
Yes, sir.
क्या, क्या था?
नो सर, 17 के रिजल्ट के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे ऑफिस, ऑफिस में ध्यान देना पड़ा। So there was a long gap जिसमें मेरी पढ़ाई नहीं हो पाई थी उस टाइम पर, and it was really challenging for me जो मेरे स्टडी आवर्स उनको वापस से ट्रैक पे लाना और स्ट्रेच करना, like 15 hours, 16 hours I had to study उसके बाद, क्योंकि गैप के बाद फिर ट्रैक पे आने में काफी टाइम लगता है।
hmm.
So I, I went to, I used to go to library जहाँ मुझे डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं होता था, and I got that aura. और उसके बाद English के लिए for comprehension I, I opted KD campus books by Neetu Singh ma'am and MP publication majorly. जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस थे वो सारे हम लोगों ने बहुत अच्छे से कर लिए थे। I solve that book around 8 to 9 times and it, it had some vocabulary sections also like idiom phrases and, uh, antonyms, synonyms, word meanings, वो सभी बाय हार्ट कर लिए। फ्रेजल वर्ब्स ही मैंने उसी से पढ़े थे। So yeah, these two books for English. इसके अलावा सारे मैं मॉक टेस्ट लगाती थी depending on my time and strategies, 1 to 2 mock test every day English, like एक तो होना ही है पर डे, उससे क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन के जो हमारा फ्लो होता है वो टूटता नहीं है। अगर मॉक टेस्ट में गैप आ जाता है तो हमारी परफॉर्मेंस, मुझे लगता था कि मेरी परफॉर्मेंस अगर मैंने 2 दिन मॉक टेस्ट नहीं दिया है तो third day it fell, my score fell down.
hmm.
And similarly for GS, जो मैंने 16-17 में प्रीवियस ईयर सेट्स लगाए थे, जो मुझे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगते थे, I use to note them down in my notes, and जो मैंने यहाँ पे इस बार रिवाइज करे। And for current affairs I did study I Q videos on daily basis. उसमें नोट्स के साथ साथ रिविजन के लिए काफी टाइम निकालना पड़ता था, so I revise them every day. For vocabulary in 2017 mock test जो देती थी उसमें I noted down all the different difficult words और उसी का रिविजन सर। फिर वोकेबुलरी को I gave around 1.5 hour, similarly 1.5 hour for current, the spare time for mock test and analysis.
हम्म।
हम्म। Shivani, मैं अगर आपसे एक सवाल ये पूछूं कि लेट्स से किसी को English की तैयारी करनी है पूरी फ्रॉम स्क्रैच, पहले तो आपकी English पहले कैसी थी, मतलब आपका जो पढ़ाई था वो किस मीडियम में था?
and some video lectures. English medium, CBSE.
तो English मीडियम से होने का एक एडवांटेज ये होता है कि English पढ़ना एटलीस्ट मुश्किल नहीं होता है, है ना, कंफ्लिक्ट नहीं होता है एटलीस्ट।
हाँ जी।
सो मैं ये जानना चाहता हूँ कि अगर कोई स्क्रैच से तैयारी कर रहा है English की, उसको आप क्या कंटेंट रिकमेंड करोगे? आज, आज की डेट में भी आपसे बहुत लोग पूछते होंगे ना कि बताओ कौन सा कंटेंट मुझे पढ़ना चाहिए, तो English में आप उसको क्या ऐसी एक बुक लिस्ट दोगे या कंटेंट लिस्ट दोगे कि वो इतना कर ले तो उसके मार्क्स आपके जैसे आ जाएं एक साथ? इसके बारे में थोड़ा बताइए।
आई थिंक सर ऐसे कोई, ऐसे कोई कंटेंट लिस्ट नहीं है जो गारंटी कर सके किसी को इतना ही मार्क्स लाने के लिए। It, it depends on individual. But to start from the scratch, I would suggest to read a lot. बहुत टाइम इन्वेस्ट करो रीडिंग पर। जो भी आपका फील्ड ऑफ इंटरेस्ट हो, like you can read fiction, you can read novels, biographies and newspapers majorly. ये सब रीड करने से एक जो फ्लो बनता है हमारा, दैट हेल्प्स अ लॉट। उसमें सेंटेंस फ्रेमिंग में जो एफर्ट्स लगते हैं वो रिड्यूस हो जाता है। एंड ग्रामर हमें पता नहीं चलता है कि हम कैसे सीख रहे हैं चीजें, बट हमारा दिमाग वो समझ लेता है। Like sentence framing, how to use phrasal verbs, how to use prepositions, ये सब रीडिंग से आ जाता है। So this happened with me. मैं I was into reading since the very beginning, तो English कॉम्प्रहेंशन में काफी हेल्प मिली। जो एक्सेप्शनल रूल्स होते हैं ग्रामर के लिए जो हमें रीडिंग से नहीं आ पाते हैं, सिर्फ उन पर हमें फिर वर्क करना रहता है। So we can rely on books for them. And for previous year sets, it's very important to go through previous year sets, especially in SSC, I have experienced that. So previous year sets के लिए MB publication मुझे अच्छी लगी sir.
तो आपने प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन सॉल्व किए थे?
Yes sir.
ओके। एंड Shivani, वोकैबुलरी में रिटेंशन के लिए क्या करें? मतलब बच्चे जैसे शब्द याद करते हैं भूल जाते हैं, क्योंकि जो रोजमर्रा की जिंदगी है उसमें उन शब्दों का कोई इस्तेमाल नहीं है, है ना। यहाँ तो हिंदी बात करके सारा काम चल जाता है, तो वो शब्द यूज नहीं कर पाते, यूसेज नहीं है तो वो भूल जाते हैं।
Yes sir.
तो रिटेंशन के लिए क्या टेक्निक आप सजेस्ट करोगे, या आपकी कोई टेक्निक थी कि वर्ड्स कैसे रिटेन रहें? और वोकैबुलरी को आपने कितना वोकैबुलरी पढ़ा था, कितने शब्द याद किए थे, क्या उनका दायरा था, क्या नए शब्द आप डेली उसमें ऐड करते थे, या कोई लिस्ट थी आपके पास वर्ड लिस्ट, उससे आपने तैयार किए थे?
रिटेंशन के लिए तो sir only solution is revision. कोई भी चीज जो हमें मेमोराइज करना हो, अगर हम रिवाइज नहीं करेंगे तो भूलेंगे ही। एंड जो मेरा कलेक्शन था उसे बनाने के लिए मैं किसी बुक, मैंने किसी बुक से नहीं पढ़ी है वोकेबुलरी, एमबी पब्लिकेशन के अलावा। आई मीन एमबी पब्लिकेशन करने के बाद जो मॉक टेस्ट में मुझे जो भी वर्ड ऐसे लगते थे कि मुझे इसका मीनिंग नहीं पता है, I noted it down in my notebook and there were around 3000 words in it, three to three to three point five thousand. और मैं ऐसे डिवाइड करके कि एक वीक में मुझे ये 500 वर्ड्स रिवाइज करना है। Throughout that week I used to revise those 500 words.
और जो मुझे नहीं याद होते थे I used to take them, और फिर ऐसे प्रोसेसों में चलते हुए कि जो मुझे याद नहीं है वो वाले वर्ड्स रिवाइज करना। एंड पर्सनली मुझे ऐसा लगता था कि मुझे घूम घूम के जल्दी याद होता था, तो मैं शाम के टाइम पर बाहर चले जाती थी और बस बुक्स में वर्ड्स पढ़कर घूमते रहती थी, तो it worked for me.
हम्म एंड एंड ग्रामर के लिए भी आपने कोई ऐसी एक्टिविटी करी कि नोट्स बनाए रूल्स के?
For grammar, I guess I referred the book, Neetu Singh ma'am's book, and no sir, notes तो मैंने ग्रामर के लिए बहुत कम, जो मुझे ऐसा लगता था कि जैसे स्पॉटिंग एरर है उसमें मुझे लगता था कि ये, ये एक्सेप्शनल एक टाइप ऑफ क्वेश्चन है जिसमें हमेशा मेरी मिस्टेक हो रही है, वो मैं नोट कर लेती थी। रूल्स सारे नोट नहीं करते थे।
और ये इडियम्स एंड फ्रेजेस जो आपके होते हैं, इसके लिए क्या तैयारी करी थी आपने अलग से?
एमबी पब्लिकेशन एंड जो मॉक टेस्ट में डिफरेंट इडियम फ्रेजेस आ जाते थे वो मैं अपना पर्सनल नोट करती थी।
राइट। और जो बाकी एरियाज हैं English में Shivani, जैसे ये आपका एरिया है, क्लोज टेस्ट का एरिया है या पी क्यू आर एस के क्वेश्चंस हैं, इनके लिए किस तरह की तैयारी आपने करी थी?
हाँ जी सर, मैंने जो पीडीएफ्स डाउनलोड करी थी काफी सारी जो साइट्स पे अवेलेबल रहती है for PQRS and cloze test. Cloze test में ऐसा होता था कि it dependent on my concentration. कई बार वही सेम क्लोज टेस्ट अगर मैं कर रही हूँ और मेरा कंसंट्रेशन कम है तो उसमें मेरे मार्क्स नहीं आते थे, बट अगर वही मैं बहुत कंसंट्रेटली कर रही हूँ तो उसमें मेरे मार्क्स अच्छे आ जाते थे। मेजरली मुझे ऐसा लगता है कि जो फ्रेजल वर्ब्स होता है वो क्लोज टेस्ट में काफी हेल्पिंग रहता है। तो मॉक टेस्ट लेकिन सर इतने लगाया मैंने कि उसी में काफी सारी प्रैक्टिस हो जाती थी, सो सेपरेटली उसके लिए नहीं किया। फिर
सो, English के लिए आपने कितने कितने मॉक्स दिए होंगे
when I, I was preparing for mains, I gave 2 mocks every day.
for for English?
Yeah, for English, 2 for English and 2 for Maths.
Great great, ठीक है Shivani, अभी वापस आते हैं Maths की स्ट्रैटेजी पे। सो, एक नया स्टूडेंट है जिसने तैयारी लेट से शुरू करी है, Maths ज़्यादा नहीं आती है और अभी एक दिमाग में लोगों को चल रहा है कि कैलकुलेशन इंटेंसिव पेपर आ रहे हैं, ठीक है।
Yes, sir.
एक डर, मैं जब भी जाता हूँ पढ़ाने यूट्यूब पर हर कोई कहता है सर कैलकुलेशन का कुछ बताओ, कैलकुलेशन का कुछ बताओ।
हाँ जी।
तो can you can you tell a bit about what should be the focus, बच्चों का फोकस अभी Maths पे क्या होना चाहिए, किस कंटेंट का इस्तेमाल आपने किया है और आपको लगता है कि वो कंटेंट बच्चों को यूज करना चाहिए। 2017 के एग्जाम के बाद एक शिफ्ट भी आया, लोगों को महसूस होने लगा कि SSC का पेपर बहुत ही ज़्यादा वाइड हो गया है, बहुत सारा कैट का कंटेंट लोग पढ़ने लगे। फिर 18 में पैटर्न सिंपल था, क्वेश्चंस में कैलकुलेशन था, तो एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन है। बाहर इतना कंटेंट है कि दे डोंट नो कितना यूज करना है कितना नहीं करना है। तो थोड़ा सा आप उनकी, मैं चाहता हूँ Maths की जो प्रिपरेशन है उसको एक दायरे में बांध दो कि देखो इतना ही मैंने किया था, ठीक है, इतना करोगे तो इतना काफी है, उसको बार बार प्रैक्टिस करना, रिवाइज करना।
<laughs>
तो थोड़ा सा Maths की स्ट्रैटेजी के बारे में भी जरूर बताइए Shivani.
जब मैंने 2016 में स्टार्ट किया था, I started it from Kiran, जो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से वो स्टार्ट होता है, type 1, type 2, different type of questions of a common chapter. जब मैंने स्टार्ट किया था तो like for example if I am doing time and work, I can do all the types of question of this particular chapter. But when I used to start compound interest, after completing the chapter, मुझे time and work के questions all of a sudden नहीं बनते थे. So that was a little bit discouraging for me. But later I understood ये, ये हर चीज टाइम डिमांड करती है। जब हम प्रैक्टिस ज्यादा करते हैं, हमारा दिमाग अपने आप चीजों को कैलकुलेट करने लगता है, समझने लगता है, हम यूज टू हो जाते हैं हर चीज के। सो टाइम के साथ फिर मुझे सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस बनने लगे and I did Kiran 10 times, 12 times around, और उसमें काफी नंबर ऑफ क्वेश्चंस है जिसमें प्रैक्टिस हमारी काफी अच्छी हो जाती है। फॉर एडवांस Maths मुझे लूसेंट काफी अच्छी लगी and the book of Paramount also is also good.
हम्म।
इसके अलावा सर जो हमारे प्रीवियस ईयर सेट्स हैं वो सॉल्व करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और एडवांस के लिए प्लेइंग विद एडवांस Maths जो अभिनय सर की बुक है वो भी बहुत अच्छी लगी मुझे। One thing that I thought helps a lot is oral calculations. मैंने 17 में इसे अप्रोच किया। जब हम इजी क्वेश्चंस को भी जब पेन पेंसिल से करते हैं तो हमें, हमें पता नहीं चलता हमारा कितना टाइम, जो एग्जाम टाइम रहता है बहुत प्रेशियस होता है। अगर हम अपने माइंड को ट्रेन करें कि ओरल कैलकुलेशन जो बेसिक चीजें हैं कैलकुलेशन, कैलकुलेट करने की वो ओरली करेंगे तो काफी टाइम बाद में हमारे पास बच जाता है। Also one book is Rakesh Yadav की जो क्लास नोट्स की बुक है, that is very very nice book. I have done it like 20 to 25 times और for the first 15 times I think मुझे हर बार ऐसा लगता था कि I am learning something new. तो वो बुक काफी अच्छी है।
ये एक अच्छा पॉइंट आपने बोला है कि repetition is the key, the more you do it the clearer it becomes, है ना। एक रीडिंग में शायद इतना बढ़िया आपको समझ में ना आए, जितना ज्यादा आप करोगे उतनी ज्यादा क्लैरिटी आती जाएगी।
या
कैलकुलेशन के लिए कोई स्पेसिफिक एफर्ट, जैसे आप ओरल कैलकुलेशन की बात कर रहे हो तो क्या तरीका था, can you tell the process a bit कि uh, कैसे आप कैलकुलेट करते थे ओरली, ताकि जो बच्चे इंटरव्यू देख रहे हैं वो समझ पाए इस चीज को।
जो इजी क्वेश्चंस होते हैं starting from them, easy question से स्टार्ट करके हम बच्चों की मेंटालिटी ये रहती है like this is very easy, I can do it, it's not a big deal for me. लेकिन जब इजी क्वेश्चंस को होता है उनको पहले आप पेन से करना स्टार्ट करो, जब वो बहुत इजीली होने लग जाए तो फिर हमें क्वेश्चन पैटर्न समझ में आ जाते हैं कि हाँ इसकी कैलकुलेशन ऐसे ऐसे होगी। Read the question and try to find the answer in your brain. जब, जब हम ये करना स्टार्ट कर देते हैं तो धीरे-धीरे हमारी कैलकुलेशन फास्ट हो जाती है जो मन में होती है। सो, हम डिफिकल्ट क्वेश्चन पे डायरेक्ट नहीं जंप कर सकते हैं, ये इजी क्वेश्चन से ही स्टार्ट करना पड़ता है। So I did it this way.
Shivani, एक चीज और कि Maths में प्रैक्टिस कंटेंट को कितना लिमिट करें, राइट? अभी इतना ज्यादा कंटेंट आउटसाइड है कि अगर कोई बैठ के कंटेंट खोजने लगे दिन भर में तो वो शायद एक डेढ़ लाख क्वेश्चंस की पीडीएफ सेव कर सकता है। तो कहाँ लिमिट करना है उनको, मतलब जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना है तो कब से कब तक का करना चाहिए, उन्हें थोड़ा अपडेटेड क्वेश्चंस लेना है तो वो कहाँ से उनको यूज करना चाहिए, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए। और यूट्यूब का कैसे इस्तेमाल स्टूडेंट्स करें अपनी तैयारी में, मैथ्स की तैयारी में, आपने किस तरह से यूट्यूब का इस्तेमाल किया, क्या किया या फिर यूट्यूब से आप बिल्कुल दूर थे, थोड़ा सा इसके बारे में ब्रीफ करिए जरूर।
कंटेंट सर ऐसा है कि SSC का जो क्वेश्चन पैटर्न है वो बहुत ज्यादा वेरी नहीं करता है, तो इट हार्डली मैटर्स आप किस कंटेंट पर रिलाई कर रहे हो। अगर आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन पैटर्न आपका कवर हो चुका है तो उसके बाद फिर जो भी कंटेंट जहां भी आप रिलाई कर रहे हो, जो भी सोर्सेज हैं, वहाँ सेम टाइप ऑफ क्वेश्चंस का पीडीएफ डाउनलोड करने की या वो ही क्वेश्चन रिपीटेटिवली सॉल्व करने की जरूरत नहीं है if you have practice it enough. Second, trusted sources से ही पढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसे भी बहुत सारी जगह अवेलेबल तो बहुत चीजें हैं, बट सॉल्यूशन एक राइट फॉर्म में और करेक्ट आंसर्स मिलना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। So rely on trusted sources only. YouTube is very very helpful, but अगर आप लिमिटेड तरीके से उसे यूज कर रहे हो, ये हमें खुद को एनालाइज करना पड़ता है कि हम किस वीडियो से कितना ग्रास्प कर पा रहे हैं, हमारा टाइम कितना प्रोडक्टिवली यूज हो पा रहा है, क्योंकि ऐसे वीडियो देखने लग जाएं तो काफी टाइम चला जाएगा, हमें पता भी नहीं चलेगा कितना चला गया।
हम्म।
So we have to calculate कि हमने इतने घंटे दिए हैं, इसमें हमने इतना सीखा है, एंड ये सब होने के बाद फिर हमें पता चल जाता है कि यार दिस फैकल्टी सूट्स मी और इनके लेक्चर्स से मुझे काफी हेल्प मिल रही है, so we can go for that faculty.
आपने आपने कौन कौन से यूट्यूब चैनल फॉलो किए Shivani during preparation?
So मैंने बहुत ज्यादा यूट्यूब के वीडियोस तो नहीं देखे हैं, but yeah I I saw videos of Abhinay sir, उनकी ज्योमेट्री मुझे काफी अच्छी लगी थी, ज्योमेट्री मैंने उनसे प्रिपेयर किया है, ऑल्सो अलजेब्रा या एंड टाइम एंड डिस्टेंस, ऐसे कुछ टॉपिक्स जो मुझे खुद को वीक लगते थे, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, जो मुझे लगता है कि जिसके लिए मुझे स्पेसिफिक हेल्प की जरूरत है या एक क्वेश्चन पैटर्न है मुझसे नहीं बन पा रहा है स्पीड में एग्जाम में, तो उन टॉपिक्स को मैं देखती थी किसी भी फैकल्टी के, और ऐसा नहीं करती थी कि इनके सारे वीडियोस देखना। We have to filter it out ourselves.
या या कि what what is your need that is more important. ठीक है, एक चीज Shivani और भी मुझे अभी पूछना है Maths के बारे में कि Maths का जो एक दायरा है, राइट, जैसे होता है कि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, हम ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन करते रहते हैं तो हमें मौका नहीं मिलता है कि हम पुराने क्वेश्चंस को देख पाए। आपने चूंकि इतनी बार रिवाइज किया है, 25 times revision is too much, बहुत बहुत ज्यादा है मैं कहूंगा। How did you plan it, how did you thought कि कई बार तो मन में लगता है कि हो गया तीन बार रिवीजन, कितनी बार और करेंगे। आपने इतनी बार जो रिवीजन किया तो क्या आपका मोटिवेशन था, क्या आपका थिंकिंग था कि भाई रिवीजन करने से मुझे फायदा होना है तो मुझे करना चाहिए? थोड़ा सा इसके बारे में अपनी रिवीजन स्ट्रैटेजी के बारे में बताइए।
सर पर्सनली मुझे ऐसा लगता है मेरा रीजन ये था कि मेरी पढ़ाई में कभी-कभी गैप भी आ जाता था because of job and the number of times I revised, उसमें जरूरी नहीं था कि मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व करूँ। जब हम शुरू में 10 टाइम्स सॉल्व करते हैं उसमें 5 टाइम्स में ऐसा होता है हम डिफिकल्ट क्वेश्चन लिस्ट आउट कर लेते हैं, तो मैं हाईलाइट करके रखती थी क्वेश्चन को और जो हाईलाइटेड क्वेश्चंस होते थे सिर्फ उन्हीं को मैं करती थी। सेकेंडली जो मैं रिवाइज करती थी उसमें ये भी जरूरी नहीं है कि मैं सारे क्वेश्चंस को बैठ के सॉल्व करूँगी। मैं सिर्फ अगर क्वेश्चन भी रीड कर रही हूँ और मुझे क्वेश्चन पैटर्न याद आ गया, मुझे पता चल गया ऐसे ऐसे मुझे सॉल्व करना है, तो मैं गो थ्रू करती थी एक तरीके से उसे। जरूरी नहीं है कि मैंने हर बार बुक को पूरा बैठ के पेन पेंसिल से सॉल्व किया हो, क्योंकि इतना करेंगे तो सर टाइम भी लिमिटेड ही होता है हमारे पास, तो टाइम को बेस्ट प्रोडक्टिव वे में यूज करना।
हम्म। राइट, राइट, बिल्कुल। राइट, राइट, ठीक है। एक चीज और Shivani मुझे पूछनी है कि आज की डेट में चूंकि कैलकुलेशन बहुत ज्यादा ओवररेटेड है, calculation, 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 so बहुत सारी ट्रिक्स भी बच्चे सीखने की कोशिश करते हैं कि चलो वैदिक मैथ्स पढ़ लेते हैं।
Yes sir, yes sir.
So I, I just want to ask you कि again the unlimited plethora of content that is available, जैसे वैदिक मैथ्स में भी हम एंट्री मारें तो वैदिक मैथ्स में भी इतना कुछ सीखने को है, वो अमेजिंग, uh, टेक्निक्स हैं कैलकुलेट करने की, but exam point of view से वो टेक्निक्स काम इतना ना तो आप याद रख सकते हो ना आप लगा सकते हो। सो कैलकुलेशन के लिए क्या बच्चे करें एग्जैक्टली? अगर मैं कैलकुलेशन की बात करूं कि आपने 18 का पेपर दिया, जिस तरह के क्वेश्चंस आए हैं कि डेसिमल में वैल्यूज को कैलकुलेट करना है, uh, मे बी परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज चेंज निकालना है, तो how do they specifically prepare for it and be confident कि हाँ मेरी तैयारी ठीक है? Can you, can you tell a bit about it?
Sir calculation orally करने के लिए I did one thing, I, I bought Aptrix course जो आपका है, और उसमें जो बेसिक चीजें हैं लाइक एडिशन, आपने ऐसे एक्सरसाइज कराई हुई है कि within 5 second you have to add like 10 numbers. जो ये एक्सरसाइज है वो हमारा माइंड ट्रेन कर देती है टू फास्टर कैलकुलेशंस। एंड जो डेसिमल वाले क्वेश्चंस होते हैं, I guess SSC में ऐसा है कि वो कुछ तो भी डेसिमल्स नहीं आते हैं, लाइक वो फ्रैक्शंस पे रहते हैं, तो अगर हम फ्रैक्शनल वैल्यूज नंबर्स की याद कर लें वो हेल्प करता है। And using ratios in particular type of questions, ratio और फ्रैक्शन से काफी जो इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो सॉल्व हो जाते हैं। बट यस, मल्टीप्लिकेशन, स्क्वायर्स जो मैंने कोर्स किया है उसमें मुझे काफी हेल्प मिली थी।
So आपने कितने तक स्क्वायर्स आपको ध्यान थे?
सो 25,
25। एंड क्यूब्स आपने कितना ध्यान किया था?
20,
And, and fractions,
25,
tables,
25,
right? 25 table आती है आपको, मुझसे ज्यादा टेबल आती है, <laughs> राइट?
या
मैं, मैं 20 तक ही जानता हूँ। सो बट दैट्स अ गुड। मैं ये इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि बच्चों को मालूम चले कि बहुत ज्यादा उनको एलियन स्किल्स नहीं चाहिए कैलकुलेशन के लिए। इट्स जस्ट दैट आपको क्वेश्चंस के थ्रू प्रैक्टिस चाहिए।
अप्रोक्सीमेशन आना चाहिए कि आप आंसर को थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेट कर पाएं और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है।
Yes sir.
प्लस जैसा आपने बताया ओरल कैलकुलेशन, जो मेंटली चीजों को कैलकुलेट करना, that's that's the key. Moving to the next section Shivani, is GS और रीजनिंग। ये जो कि प्रीलिम्स में आते हैं लेकिन मेंस में नहीं आते हैं, तो अक्सर बच्चे इनको ओवरलुक करते हैं। आपने बताया कि 2016 में आपने इसको ओवरलुक ही किया था, ठीक से तैयारी नहीं करी थी, बट ये कितना इंपॉर्टेंट है रैंक लाने के लिए। अगर आप इनकम टैक्स या फिर आई एम ई ए टारगेट करें तो आप रिस्क नहीं ले सकते हो। How important they are, but the challenges की कितना टाइम इनको दें, नोइंग कि ये 50 मार्क्स के ही हैं बस।
Sir GS के लिए मैंने किरण जो एक बुक आती है वो रेफर करी थी, but it is very lengthy and the number of question is like उतना पूरा याद मुझे तो नहीं हो पाया था। And apart from it Arihant एक बुक है, that is all in one book, उसमें सारे सब्जेक्ट्स कवर किए हुए हैं। आई जेन्युइनली फील वो बहुत हेल्पफुल रही है मेरे लिए for statistics as well as for other subjects. Apart from this current affairs and science बहुत ज्यादा वेटेज कैरी करता है हमारे जीएस में। सो 2018 तक मुझे पता चल गया था अगर जीएस में मेरी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, I can't pull it through pre में कि मुझे अच्छा स्कोर आ पाए। So I concentrated more on current affairs और डिस्पाइट द फैक्ट मुझे बहुत टाइम देना पड़ रहा था उसे, सिर्फ करंट अफेयर को अराउंड वन एंड हाफ और two hours every day, that was a lot of time for me, but still I gave it. और मुझे लगा भी कि वो मेरे लिए अच्छा रिजल्ट्स प्रोड्यूस हुए उस टाइम के इन्वेस्टमेंट से। साइंस में सर मेरा ऐसा था कि जो मेरा स्कूल में था it was math science and I opted bio at the same time, तो उतना ज्यादा साइंस में मुझे एफर्ट्स मैंने लगाए लेकिन रिजल्ट्स ज्यादा अच्छे मिल गए, तो साइंस एक तरीके से मेरे लिए स्ट्रेंथ बन चुका था जीएस के लिए। फॉर हिस्ट्री जो मेरी फुल फ्लेज कोर्स था जो SSC का मैंने किया था, जो मेरे फैकल्टी थे उन्होंने बिल्कुल स्टोरी फॉर्म में मुझे हिस्ट्री समझाई हुई थी, तो हिस्ट्री के लिए मैंने सिर्फ उन्हीं के नोट्स यूज किए हैं। एंड यस, क्लास के notes and sometimes previous year question paper सारे सॉल्व किए हैं, क्योंकि SSC में काफी क्वेश्चंस रिपीटेटिव भी रहता है, तो ऐसे।
हम्म And and for reasoning,
For reasoning I I went through the notes जो मैंने क्लास में बनाए थे and I did only mock test, no books.
okay, no books, ठीक है।
या
Shivani, जैसा आपने बताया कि आपके ट्वेल्थ में Maths और बायोलॉजी दोनों थी, ये बहुत ही हिम्मती लोग ही ऐसा काम कर सकते हैं, ठीक है। So so can you tell a bit about it, कितना आप शुरू से क्या बहुत पढ़ने वाले थे और मार्क्स वार्क्स ज्यादा टॉपर थे आप शुरुआत से?
नहीं नहीं नहीं, इससे ऐसे बहुत टॉपर भी नहीं थी, बट हाँ अच्छे स्टूडेंट्स में थी। एंड बायो में मेरा काफी इंटरेस्ट था, तो वही कि अगर इंटरेस्ट आए तो अपने आप पढ़ने में आ जाती है चीजें।
Okay,
So I didn't want to lose it, तो that is why I opted bio also.
great. So Shivani, coming to the strategy, uh, कि आपने टीयर 1 का जो एग्जाम दिया, आपकी टीयर 1 की क्या स्ट्रैटेजी थी कि, uh, आपने दो ऑलरेडी एग्जाम दे रखे हैं पहले ना, तो यू हैव मोर नॉलेज, किसी और से नहीं पूछना है, आपको खुद मालूम है कि क्या होता है अंदर जाके, क्या प्रेशर होता है। सो, क्या आपको एक फिक्स पैटर्न था आपका कि पहले ये सेक्शन, फिर ये सेक्शन, फिर ये सेक्शन, और कितना टाइम डिवीजन था आपका, उसके बारे में जरूर बताइए। कैसे आपने विद इन एग्जाम मेजर किया कि मैं सही स्पीड चल रही है मेरी या नहीं चल रही है, थोड़ा सा ब्रीफ आउट करिए please.
Okay, so first of all I attempted reasoning questions, जिसमें मैं टाइम डिसाइड करके रखती थी कि I have to do it in 15 minutes, जितना भी हो जाए। After that I went for maths. Maths में भी मुझे पता था कि 20 मिनट्स में जितना हो जाएगा उतना मुझे करना ही है। And after that I went for English. English में पहले इसलिए नहीं रखती थी क्योंकि जो कॉम्प्रिहेंसिव पार्ट होता है, अगर हमें हमारे पास कम टाइम है तो English में जल्दी जल्दी कर लेती थी। बट अगर मैंने, मैंने ये भी स्टार्ट करके देखा था कि English पहले अटेम्प्ट करके देखे, बट उस वैसे स्ट्रेटेजी में मेरे पास टाइम नहीं बचता था। So third I attempted English and the last was GS. And after that I, uh, SSC में मुझे लगा है कि क्वेश्चन स्किप कौन से करना है, इस चीज पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। सो रीजनिंग में भी जो मुझे लगता था कि क्वेश्चन नहीं हो रहा है, आई सिंपली स्किप देम। और English और जीएस करने के बाद लास्ट में मेरे पास 10 मिनट्स बचना चाहिए, 10 if not 10, 7 minutes at least. वो 7 मिनट्स में मैं skipped reasoning questions and skipped maths question I used to attempt.
Okay, so आपने प्रीलिम्स में कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे?
I don't remember sir.
<laughs> नो, यू डोंट, कोई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है।
Yes sir.
सो, uh, Shivani, आपका प्रीलिम्स का एग्जाम खत्म होने के बाद आप कितना कॉन्फिडेंट थे कि आपका पेपर बहुत अच्छा गया है, या कैसा आपको महसूस हो रहा था उसके बाद?
I was, uh, neutral because this was the first time जब नॉर्मलाइजेशन होने वाला था SSC में, और मेरा अटेम्प्ट मुझे बहुत अच्छा नहीं लग रहा था। जीएस बहुत टफ आई थी, मैंने जितना करंट या जो पढ़ा था मुझे उतना ऐसा लगा नहीं मैं वैसे परफॉर्म कर पाई हूँ। टेंथ जून का पेपर था and it was one of the toughest shifts. और जो मेरे फ्रेंड्स थे, जो हम लोग का पूरा ग्रुप था, जो हम साथ में प्रिपेयर करते थे, उन सबका स्कोर मुझे ऐसा लग रहा था मुझसे बेटर आने वाला है। I was confident only after the marks were release. जब मार्क्स आए बाहर नॉर्मलाइज स्कोर, तब मुझे थोड़ा ठीक लगा था कि चलो ठीक है, नॉर्मलाइजेशन के बाद बैलेंस आउट हो गया।
सो प्रीलिम्स के बाद ही आपने टीयर 2 की तैयारी शुरू करी थी या थोड़ा वेट करके फिर तैयारी शुरू करी आपने?
Sir after 2 days I started for mains.
हम्म। और कितने घंटे आप, अ, पढ़ते थे पर डे मेंस के लिए, टीयर 2 के लिए?
सर मेंस के लिए मैंने लाइब्रेरी ज्वाइन कर रखी थी और मैं सुबह छः और मैक्सिमम सात बजे लाइब्रेरी पहुँच जाती थी and I left library at around nine thirty और टेन। इसके अलावा मैं कुछ नहीं करती थी <laughs> रात को।
इतनी ज्यादा पढ़ाई, ठीक है, पंद्रह पंद्रह घंटे हो गए, बहुत ज्यादा है।
हाँ सर। <laughs>
Great great, but that that's hard work that made you reach here.
हाँ sir.
Great. तो Shivani, अभी मुझे ये बताइए कि जब मेंस का एग्जाम आप दे रहे हो, uh, तो क्या स्ट्रैटेजी आपकी थी Tier 2 का अटेम्प्ट करते हुए कि, uh, क्योंकि आप 100 सवाल मैथ के देने हैं आपको, है ना, हंड्रेड टू हंड्रेड क्वेश्चन English के हैं, 2 घंटे का लगातार पेपर है, प्रीलिम्स में क्विक स्विच करना है कि 15 मिनट्स ये दिया, फिर ये दिया, फिर ये दिया, वहाँ आपको स्विच करने की दिक्कत नहीं है, बट इतने सारे सवाल हैं तो एक, एक कहते हैं ना कि बेंचमार्क भी होता है कि भाई 1 घंटे में इतना अटेम्प्ट करना है, तो स्ट्रैटेजी क्या थी और कैसे आपने एग्जीक्यूट किया? और मेंस तक जाने के पहले आपने ऑलरेडी बताया हमें कि आप दो दो मॉक मैथ और English के रोज दे रहे थे, सो uh, कहीं ना कहीं उसका भी एक uh, बहुत मदद आपको मिला होगा मॉक का।
Yes sir.
सो थोड़ा मेंस के डे को रिक्रिएट करके बताइए कि कैसा आपका वो दिन गया एग्जाम का।
सर मेंस का जो एग्जाम हुआ था पर्टिकुलर, उसका experience.
Hmm, yes.
Okay sir, exam मुझे लगता है कि SSC में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपने पूरे टाइम जितना भी हार्डवर्क किया है उसका जो आप रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकते हो, you have only these two hours आपकी पूरी हार्डवर्क पुट इन करने के लिए। तो मैं इस चीज पे ध्यान रखती थी कि सिली मिस्टेक्स ना हो फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि सबसे ज्यादा वही बाद में रिग्रेट का रीजन बनती है। और हमें ये फिगर आउट करना बहुत जरूरी है कि कौन से क्वेश्चंस हमें स्किप करना है, कि ये क्वेश्चन मुझसे बन जाएगा, मुझे इसमें अभी टाइम देना है, और ये मुझसे अभी नहीं बनेगा, मुझे बाद में ही करना है। तो मुझे इस चीज से काफी हेल्प मिली, क्योंकि Maths में इस बार भी क्वेश्चन टफ ही आए थे, कैलकुलेटिव भी थे और लॉजिकल भी टफ थे। So I skipped a lot of questions जो मुझसे बनते गए, मैं अटेम्प्ट करते गई और लास्ट तक फिर काफी सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट हो भी गए थे। For English the major point was to avoid silly mistakes, क्योंकि question paper was way too easy और ज्यादातर लोगों के मार्क्स सिली मिस्टेक्स की वजह से डिडक्ट हुए हैं। मैंने भी किए हैं कुछ, बट मेरा मेन फोकस था कि बहुत कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन से I have to go slow and steady, but silly mistakes ना होने दें। And P Q R S is one thing I attempted in the last, क्योंकि वो काफी टाइम ले लेता था मेरा।
hmm.
Comprehension and P Q R S ये मैं लास्ट में करती थी हमेशा।
सो Maths में आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे Shivani?
सो मुझे अटेम्प्ट नहीं याद।
अच्छा, अटेम्प्ट आपको याद नहीं होते, चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। और मॉक्स में आपकी एक्यूरेसी का परसेंटेज लगभग कितना रहता था मॉक्स में?
जो परसेंटाइल कैलकुलेट होते थे कुछ कुछ ऐप्स में होते थे वो, तो उसमें मैं हमेशा ट्राई करती थी कि एटलीस्ट 90 प्लस रहे, और वो ज्यादातर रहता था 90 प्लस। मेरा नहीं, हमारा पूरा ग्रुप का ही रहता था 90 प्लस परसेंटाइल।
हम्म। और ये एक्यूरेसी परसेंटेज कितना था आपका, मतलब आपने अगर 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तो कितना करेक्ट होता था उसमें लगभग?
वैसे तो ये टेस्ट पर वेरी करता था, बट ऑन एन एवरेज अगर मीडियम डिफिकल्टी लेवल का क्वेश्चन पेपर आए तो मेरे अराउंड 10 क्वेश्चंस मैं कंसिडर कर सकती हूँ। 5 टू 10 क्वेश्चंस में वेरी करता था, इतने गलत हो जाते हैं।
ठीक है, दैट्स गुड। सो ये, अ, आप अभी कह रहे थे कि हमारा एक ग्रुप था पूरा तैयारी में, उस ग्रुप के बारे में कुछ बताएंगे Shivani कि कैसे क्या आप लोग ग्रुप स्टडी करते थे या मार्क्स कंपेयर करते थे कि कितने मार्क्स आपके आए कितने हमारे आए, थोड़ा सा इसके बारे में जरूर बताएं।
Okay sir, since I started preparing मेरे अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग फ्रेंड्स बने हैं जो 18 में सभी मेरे साथ थे। सो आई हैड 2 और 3 डिफरेंट ग्रुप्स, जिसमें एक ग्रुप हम लोग हमेशा व्हाट्सएप पे कनेक्टेड रहते थे और जैसे भी जो भी क्वेरी होती थी, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन मिला है या कोई रिलायबल सोर्स मिला है या यहाँ जहाँ से हम पढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ भी इंपॉर्टेंट मिला है, we use to share these facts. और हम लोग की कहाँ ग्रोथ हो सकती है, कहाँ हम वीक पड़ रहे हैं, वो सारी चीजें हम शेयर करते थे, जिससे काफी हेल्पफुल रहता था। ग्रुप के अलावा भी कुछ इंडिविजुअल्स भी थे जिन्होंने हमेशा इन चीजों में मेरी हेल्प की है, लाइक प्रोवाइडिंग बुक्स या इस बुक से तेरे को ज्यादा हेल्प मिल जाएगी, इस टाइप की चीजें। So they were my support system.
That's great. हम्म। ए-, एक चीज और भी, अ, Shivani बोली जाती है कि जैसे जब आप पढ़ाई कर रहे हो और, अ, इंटरनेट पे बहुत सारा समय बर्बाद भी होता है, जैसे ये भी बात मानी जाती है, कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो व्हाट्सएप यूज ही नहीं करते, उनका कहना है व्हाट्सएप डालने से ही डिस्टर्बेंस होता है। तो, अ, एक कहते हैं ना जो फेयर यूसेज हैं, व्हाट्सएप में कोई खराबी नहीं है, बट उसका यूज आप किस तरीके से कर रहे हो वो काफी इंपॉर्टेंट है। सो, आपने इंटरनेट का किस तरीके से इस्तेमाल किया है during preparation, social media usage, किस तरीके से आपने, अ, ये इंश्योर किया है कि आपका टाइम वेस्ट भी ना हो और जो चीजें जरूरी हैं वो भी चीजें होती रहें। टेक्नोलॉजी का फायदा उठाना है, ना कि उससे खुद नुकसान, अ, हो जाए हमें। तो क्या आपकी स्ट्रैटेजी थी इसके लिए?
Sir, discipline and boundaries, ये दो चीजें तो हमेशा मेंटेन करके रखनी ही पड़ती हैं। WhatsApp was the only social media platform जो मेरे पास था, क्योंकि जॉब के साथ भी मुझे प्रिपेयर करना है या ज़रूरी नहीं है कि मेरे सारे सोर्सेज जिनसे मुझे हेल्प मिल सकती है वो वही मुझे एट प्रेजेंट मिल जाए जहाँ भी मैं हूँ। तो आई यूज टू बी कनेक्टेड, जितने भी मुझे लगता था कि मेरे वेल विशर्स हैं या जो मुझे प्रिपरेशन में हेल्प कर सकता है, इसलिए WhatsApp was like mandatory for me while preparing. और इसके अलावा सर बाकी जो भी सोशल मीडिया लाइक यूट्यूब है या नेटफ्लिक्स है, वो सब तो कुछ भी नहीं था मेरे पास। I use to do nothing, only WhatsApp. और व्हाट्सएप पे भी मुझे जो लगता था ये मेरे लिए यूटिलिटी वाली चीज है, I use to be active there. बाकी जो ग्रुप्स थे या लोग हैं वहाँ पे मैं इनएक्टिव ही रहती थी ऑलमोस्ट।
Right, right. Shivani, अभी मैं Tier 3 की तैयारी के बारे में पूछना चाहूँगा कि Tier 3 चूंकि आपने पहले भी 17 में भी एक बार लिखा होगा Tier 3, तो आपको आइडिया होगा किस तरह से मार्किंग होती है। कितने मार्क्स आपके 17 में आए थे Tier 3 में, और Tier 3 में इधर जो मार्क्स आए उसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि आपको सेटिस्फैक्शन है या आपको लगता है और भी मिलना चाहिए था?
So my marks in tier 3 reduced this time. Six, 17 में मेरे मार्क्स 66 थे and this time it's 64 और 62, 62 मार्क्स है इस बार मेरे।
Okay.
So, but I guess कि हम जो भी कंटेंट लिख रहे हैं, it was a very uh, common topic, education system in India. So I guess ये डिपेंड करता है कि जो इन्विजिलेटर है, हमारी जो कॉपी चेक कर रहे हैं, उनके और हमारे थॉट्स सिंक्रोनाइजेशन में है या नहीं। अगर वो मैच करते हैं वी कैन स्कोर बेटर, अगर वो मैच नहीं कर पाते हैं तो हो सकता है स्कोर कम भी हो जाए। आई ऑलवेज ट्राइड कि मैं Tier 1 और Tier 2 में इतना स्कोर कर लूं कि Tier 3 के जो 5 टू 6 मार्क्स का जो डिफरेंस है वो मेरे रिजल्ट को डिटरमाइन ना करे।
हम्म।
अपना बेस्ट तो ट्राई करना ही है। हम लोगों ने काफी, मैंने प्रिपेयर किया था Tier 3 के लिए। I used to write essays like every day 3 essays, 3 topics, and current affairs में जो भी टॉपिक रहते थे मैं उस पर फैक्ट्स कलेक्ट करना या उससे रिलेटेड बहुत सारी एक्टिविटीज जो भी हुई हैं पास्ट फ्यू इयर्स में वो सब कलेक्ट करना, नोट करना, ये सब किया था। बट अल्टीमेटली मार्क्स उतने सेटिस्फैक्ट्री मुझे नहीं मिले थे।
हम्म। और Shivani, तैयारी के दौरान एक ये भी होता है क्योंकि आपकी एक लंबी तैयारी रही है 2016 ऑनवर्ड्स, कि लोग ना थोड़ा बर्नआउट हो जाते हैं बिकॉज आप रोज वही चीजें पढ़ रहे हो, वही रूटीन है, वही प्रैक्टिस है, तो एक समय के बाद लगता है कि अब नहीं होगा, आज तो पढ़ाई नहीं हो सकती है। क्या इस तरह के मोमेंट्स आए जब आप बिल्कुल बर्नआउट महसूस कर रहे हो कि अब कितना पढ़ेंगे वही चीज बार बार? So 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 and how did you tackle it if it happened?
So moments आए और उस time my family and my friends were always there for me. कोई भी इंडिविजुअल होता है उसके पास ऐसे टाइम आता है कि ही और she feels down for that time, और उस टाइम इमोशनल सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी होता है। So my family was always there for me. वो उन्होंने कभी क्वेश्चंस नहीं पूछे और हमेशा उन, उन्होंने भी पेशेंस रखा और मुझे भी हमेशा अपलिफ्ट किया, like you can do it, just go for it. And one more thing, my job also helped me a lot in this. Like 2017 का जो स्टे वाला पीरियड था वो सबसे ज्यादा मेंटल डिस्टर्बिंग वाला फेज रहा है स्टूडेंट्स के लिए। बट बाय दैट टाइम मैं अपनी जॉब के साथ बिजी थी और मेरा टाइम बहुत प्रोडक्टिवली यूटिलाइज हो रहा था। So that kept me at, at peace.
Hmm okay, so ये एक आपका एक था कि थोड़ा मतलब एक जॉब में इन्वॉल्व होने से आपको ये फायदा था कि पूरा टाइम आप ये बैठ के सोच नहीं रहे हो, रहे हो कि एग्जाम में क्या होगा, राइट?
Yeah, that helped me. हाँ जी।
ठीक है, ठीक है। Shivani, एक चीज मुझे और जाननी है कि इतनी लंबी तैयारी में बहुत सारा एक इतना कि एक होता ना पैशन भी चाहिए और मोटिवेशन भी चाहिए, है ना, so that you keep on going, you don't stop. So वो सोर्स क्या था, मतलब was it is a goal जो आपको अचीव करना है वो था, या फिर कई बार ये होता है कि ठीक है चलो मुझे अपनी पहचान बनानी है तो उसके लिए मुझे लगातार काम करने की आवश्यकता है, क्या, क्या वो एक मोटिवेटिंग फैक्टर था? कई बार ऐसा लोग होता है कि वो गिरते हैं तो उठ ही नहीं पाते हैं, मतलब उन्हें लगता है कि, कि कब तक करते रहेंगे। हाउ डिड यू इंश्योर्ड कि आपके साथ ऐसा ना हो?
सो, जब मैंने स्टार्ट की थी प्रिपरेशन तो मुझे लगा नहीं था कि मेरा सिलेक्शन इतनी अच्छी पोस्ट के लिए हो पाएगा, but to be selected was my dream. SSC gradually became my dream. और इसके लिए फिर कभी नेगेटिव थॉट्स नहीं आए मेरे मन में। मुझे पता था कि स्टार्टिंग प्रिपरेशन से सिलेक्शन तक ये जर्नी बहुत लंबी रहने वाली है, टेडियस रहने वाली है, मैं समझ चुकी थी। और मुझे हमेशा मोटिवेटेड रखने के लिए कई लोग थे मेरे साथ, तो मैं उनसे चीजें डिस्कस करती थी। And one thing I realised was patience and dedication. हम इन दो चीजों को लूज नहीं कर सकते, ये चीजें हैं और अगर विल पावर है तो आई थिंक हम कर सकते हैं। और बस नेगेटिव थॉट्स नहीं लाने देना है। अगर पॉजिटिविटी रहेगी सो वो पॉजिटिविटी हमें ड्रैग करती है to perform our best.
हम्म।
And one more thing, competition जो रहता है वो हमेशा हमें खुद से रखना चाहिए।
hmm.
अगर हम खुद से कंपटीशन रखेंगे तो हमें नेक्स्ट मंथ अगर हम नहीं कर रहे हैं कुछ तो अपने आप गिल्टी फील होता है कि यार ये गलत हो गया, इस टाइम कुछ करना चाहिए था। So I always competed with myself. और वो ग्राफ अगर इंक्लिनेशन पे नहीं है so it bothered me a lot, और इस वजह से मुझे प्रिपरेशन में बहुत हेल्प मिली।
हम्म, हम्म, राइट। अ, एक चीज और Shivani की तैयारी के दौरान क्या आपका कोई शेड्यूल था एक फिक्स की, अ, मुझे आज 12 घंटे पढ़ाई करनी है, कोई टाइम टेबल जो आप फॉलो करते थे, किस तरीके से आपने अपनी तैयारी को प्लान किया? क्योंकि अनप्लान्ड तैयारी भी कोई रिजल्ट नहीं देती है, आपको पता ही नहीं होता कि क्या टारगेट्स हैं वो अचीव हुए या नहीं हुए। सो, आपका तरीका क्या था ट्रैक रखने का कि सब कुछ सही चल रहा है?
सो, मैं अपने लिए गोल्स और टारगेट्स बना के रखती थी। They were usually long term goals, but मैं उन गोल्स को स्लैब्स में डिवाइड करती थी और उन्हें डेली गोल्स में डिवाइड कर देती थी। उससे ये फायदा होता था कि I use to keep them in check. अगर आज का टारगेट पूरा नहीं हुआ है तो I have to like work extra hours tomorrow ताकि मैं ट्रैक पर आ पाऊँ। और जो मुझे बोरिंग लगता था या जो मुझे मेमोराइज करनी होती थी चीजें, I use to do that in the morning time, क्योंकि उससे मुझे इजी अटेंटिव माइंड रहता है।
हम्म।
सो मेजरली करंट और vocabulary I use to do in morning. उसके बाद मैं टेस्ट लगाती थी and once my like when my brain needed rest I again switch to vocabulary और current affairs and then I took test.
Right, राइट।
और टाइम टेबल के लिए I use to go library, और लाइब्रेरी के लिए मुझे पर्सनली ये लगता था कि मैं लीव लेके आई हुई हूँ यहाँ पर, so I can not afford wasting even a single hour और a minute. So when, when I am sitting in library I have just one thing to do, I have to study. ये चीज मेरे माइंड में बिल्कुल क्लियर थी। जब ऐसा हो जाता है कि कभी हमें नींद आती है या कभी कंसंट्रेशन नहीं होता है, so इधर I use to listen to couple of songs और आई टॉक टू पीपल जो मुझे, मैं बिल्कुल कॉन्फिडेंट थी कि वो मुझे मोटिवेट कर देंगे और उनसे बात करने के बाद मेरा अपने आप पढ़ने का मन करने लगेगा।
हम्म, हम्म। अ, Shivani, आपने, अ, चूँकि तैयारी के दौरान आप जॉब भी कर रही थी, थोड़ा उस जॉब के बारे में बताइए। और साथ ही साथ बहुत सारे वर्किंग प्रोफेशनल्स होते हैं जिन्हें लगता है कि उनका सिलेक्शन नहीं हो सकता है, अ, सो उनको भी थोड़ा सा मोटिवेशन दीजिए कि जब आप ड्यूरिंग द जॉब, जैसे आपने बीच में छुट्टी लेके तैयारी करी, अ, जब छुट्टी नहीं थी, जब आप जॉब में थे और पैरेलली तैयारी कर रहे थे, तो आप कितना टाइम निकाल पाते थे तैयारी के लिए, और क्या वो जॉब के साथ इस एग्जाम को निकाल सकते हैं?
Okay, sir. So my job was basically a field job जिसमें, अ, ऑक्शन कंडक्ट होता है, जो ग्रेनरी होती है, हम लोगों की ग्रेनरी मंडी थी और उसमें ऑक्शन कंडक्ट होता था। हम लोग को इंस्पेक्शंस पर जाना पड़ता था and, uh, sometimes it took like more than working hours and sometimes I got free. तो मैं लकीली मेरे ऑफिस में भी मुझे जो मेरे सीनियर थे, इमीडिएट सीनियर, वो बहुत सपोर्टिव मिले and he understood my, my situations कि हाँ लड़की पढ़ रही है। So I knew he supported me. And apart from it, job has its own challenges. Support तो है बट काम भी है, तो काम से कॉम्प्रोमाइज नहीं हो पाता है। जितनी मेहनत में एक नॉन वर्किंग बंदा टेन आवर्स पढ़ सकता है, उससे ज्यादा एफर्ट्स मुझे लगता है कि एक वर्किंग बंदे को थ्री आवर्स निकालने में लग जाती है, क्योंकि जॉब के साथ साथ फिर वो एक फिजिकल थकान plus mental burden plus office में बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें डिस्टर्ब करती हैं, लाइक बहुत सारी चीजें होती हैं। सो, वो तीन चार घंटे निकालना भी बहुत चैलेंजिंग होता है। So I found it really challenging that time. Sometimes I was down also, तो ऐसा भी लगता था कि यार नहीं करना है, बट फिर अपने आप को गैदर करना कि करना ही है, सो फिर पॉजिटिव थॉट्स की तरफ जाना, ऐसे करके फिर टाइम निकलता गया, तैयारी होते गई। But yes, along with job a positive environment is important, supportive people around you are important. अगर हमारे पास कुछ नेगेटिव चीजें हैं उसके साथ में कोई पॉजिटिव फैक्टर्स आ जाते हैं that motivate us a lot, और उसकी वजह से हमें काफी बूस्ट मिलता है प्रिपरेशन के लिए।
ग्रेट। और Shivani, बाकी आपकी हॉबीज क्या हैं? पढ़ाई के अलावा आप क्या करना पसंद करते हैं, और जो तैयारी के दौरान भी आपने कुछ हॉबीज थी जिनको परस्यू रखा ड्यूरिंग प्रिपरेशन, और कई बार होता है ना कि सारी हॉबीज छोड़ के और फिर केवल प्रिपरेशन कर रहे हैं, किस तरह का आपका ये फेज रहा?
I have, uh, many hobbies, like I sing a lot and I'm interested in arts, every form, like sketching, painting, and, uh, I also love exercising. So exercising and some physical activities was the only thing I continued while preparing, क्योंकि उसमें मुझे ऐसा लगता था कि while jogging और, uh, like some workouts और परफॉर्मिंग ज़ुम्बा, इन सब चीजों से मेरी जो सिटिंग थी उसको एक स्ट्रेच मिलता था। अदरवाइज अगर हम दिन भर सिर्फ बैठे हुए हैं वो हमारी फिजिकल हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। फिर धीरे धीरे बैक एक होना या सिटिंग कम होना, ये सब प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं। सो आई वर्कड आउट, आई थोड़ा टाइम उसके लिए निकालती थी, बट जो सिंगिंग वाला पोर्शन है और आर्ट वाली चीजें हैं वो बिल्कुल छूट गया था उस टाइम पर। जॉब और पढ़ाई साथ में सोच ही नहीं पाती थी, मतलब उस तरफ का कुछ। And now I am concentrating on my hobbies, I would say I am enjoying it now.
That's great. So Shivani, अगर आप दो लाइनें कुछ भी अच्छा गा के सुनाएंगे तो अच्छा लगेगा सारे जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, राइट? सो आपकी हॉबी सिंगिंग है तो ज़रूर दो लाइनें हमें कुछ भी सुनाइए।
Okay, sir. तू ही मुझको बता दे, चाहूं मैं या ना, अपने तो दिल का पता दे, चाहूं मैं या ना, इतना बता दो तुझको चाहत पे अपने मुझको यूं तो नहीं इख्तियार, फिर भी ये सोचा दिल ने अब जो लगी हूँ मिलने, पूछूं तुझे एक बार, तू ही मुझको बता दे, चाहूं मैं या ना, हम्म, अपने तो दिल का पता दे, चाहूं मैं या ना। Okay sir.
तो आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, मैं ये कहूँगा, और, अ, अपनी हॉबी को परस्यू करिए। अभी आपके पास टाइम भी है ज़्यादा और टेंशन नहीं है कि अब तैयारी करनी है।
Okay sir.
सो, अ, Shivani, जाते जाते एक मैसेज एस्पिरेंट्स के लिए जो, अ, SSC की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, और स्पेशली आप एक फीमेल कैंडिडेट हैं, सो, अ, जो फीमेल पार्टिसिपेशन है इन सब एग्जाम्स में वो काफ़ी कम है।
Yes.
सो, मैं चाहता हूँ आप जनरली भी स्टूडेंट्स को कुछ मैसेज दीजिए और स्पेशली जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको भी आगे आने के लिए ज़रूर इनकरेज करिए, अ, ताकि वो भी सपने देखें, बड़े देखें और उन्हें पूरा करने के लिए पूरे साहस के साथ उसको पूरा भी करें।
सभी लोग जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं, I just want to say कि अभी पैंडमिक के टाइम पर specially things have turned really worse and more challenging than before. We need just patience and dedication. Have, have faith in yourself and just try doing your best for your families, for yourself, and for, for everyone out there who is wanting to see you on the top, see you succeed. My family was very happy when I was selected for this post, and this that happiness is really inexpressible, guys. Just keep doing your best and it's all worth it. It's all worth it. Thank you.
Shivani, एक चीज और कि जो स्पेशली फीमेल कैंडिडेट्स हैं, राइट, उनका पार्टिसिपेशन कम है, तो मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि आपका कोई मैसेज उनके लिए है, क्योंकि आप जब लड़कियाँ कोई एग्जाम निकालती हैं तो एक तरह से एक रोल मॉडल हो जाती है, मुझे ऐसा लगता है, बिकॉज कम लोग आते हैं इन सर्विसेज में, कम लोग तैयारी करते हैं।
Okay.
Few words for them so that they come out and reach to more heights.
Okay. So I think the main reason, uh, जिसके कारण female participation SSC में कम है is it's tedious process. It's a very long process from starting preparing to getting selected and like joined in the department. It's a years long process. I just want to say that, uh, time is something जो हमारे पास होता है और ये जो हमारे पास प्रोडक्टिव टाइम होता है ये हमारे लाइफ के मोस्ट प्रोडक्टिव ईयर्स हैं जिसमें हम प्रिपेयर करते हैं। सो जस्ट डिसाइड कि आपको फ्यूचर में कहाँ रहना है। ये जो 2 या 3 साल की मेहनत है ये आपकी आने वाली 50 इयर्स की लाइफ को चेंज करने वाली है। तो आपको वाइसली डिसाइड करना है कि आपका एक भी डिसीजन सही या गलत होने से पूरी लाइफ उस पर डिपेंड कर रही है। So girls come forward and this life ahead of you is very beautiful, and just do your best, concentrate on your exam, prepare and make your parents and family proud.
Shivani, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपको फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपके सपनों के लिए। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस इंटरव्यू के माध्यम से लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वो अक्सर बोलते हैं कि, अ, ऐसे टॉपर्स आने चाहिए जिनका दो बार नहीं हुआ हो, ठीक है, तीसरी बार उनका हुआ हो, अच्छी रैंक आई है। और, अ, आपने बहुत अच्छे से, अ, अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर किया। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो इसका फायदा उठाएँगे और वो भी जल्दी, अ, अपने सपनों को साकार करेंगे। Thank you Shivani once again for joining on ramo with toppers.
Thank you. Thank you so much for having me here, sir. Thank you.